हेलो गाइस, स्वागत है आप सबका। तो आज हम बात करेंगे adani green energy की। सबसे पहले दोस्तों, अगर आपकी इसके अंदर होल्डिंग है तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। इसके ऊपर हम डेली टेक्निकल चार्ट के ऊपर एनालिसिस करते हैं, तो सब्सक्राइब जरूर कर लें। अब यहाँ पर देखिए आने वाले हफ्ते में ये कहाँ तक जा सकता है वो हम देखेंगे। पहले तो हम शॉर्ट टर्म की बात करेंगे, एक से दो दिन में मतलब कि इसका प्राइस कहाँ पर जा सकता है, और कल के दिन जो है इसके ऊपर पूरे हफ्ते की एनालिसिस करेंगे, तो वो वीडियो भी जरूर देखिएगा। पूरे हफ्ते, इस हफ्ते की अगर बात करें तो अभी रिसेंटली इसके अंदर डिलीवरी कितनी उठी है वो भी हम देखेंगे। अभी देखिए आज का वॉल्यूम अगर देखें तो वन मिलियन के आसपास का हुआ है, तो ठीक ठाक वॉल्यूम रहा है, ना ज़्यादा ना कम ऐसा लग रहा है। इसके अंदर अभी देखिए तो आज के दिन एम ए सी डी का जो है बेरिश क्रॉसओवर हुआ है, तो उसके बारे में भी हम चर्चा करेंगे। थोड़ी सी मतलब कि वीकनेस की भी संभावना यहाँ पर दिख रही है, लेकिन अभी एक चीज़ है कि ये फाइव और नाइन डेज के मूविंग एवरेज के ऊपर काम कर रहा है, तो जब तक इसके ऊपर काम कर रहा है तब तक जो मतलब कि ऐसा लग रहा है कि स्ट्रेंथ बनी हुई है। अगर इस लेवल को तोड़ता है तो नीचे जाने की संभावना हो सकती है। अभी पंद्रह सौ तैंतीस का प्राइस है, वैसे लॉन्ग टर्म के लिए अच्छा रह सकता है। बाकी शॉर्ट टर्म में अगर देखें तो थोड़ी सी वीकनेस की संभावना दिख रही है। अगर बाजार के अंदर वीकनेस आती है, प्रॉफिट बुकिंग आती है, तो इसके अंदर भी प्रॉफिट बुकिंग आ सकती है, ऐसा लग रहा है। लेकिन हाँ, अगर कुछ सरप्राइजिंगली पॉजिटिव न्यूज़ आता है तो मतलब कि तेज़ी की संभावना रह सकती है। अदरवाइज टेक्निकल चार्ट की अगर बात करें तो थोड़ी सी वीकनेस यहाँ पर मतलब कि ऐसा लग रहा है। और पहले तो आज के कारोबार की बात कर लेते हैं, तो यहाँ पर पाँच लाख के आसपास की डिलीवरी उठी, ये आप देख सकते हैं। तो ठीक ठाक यहाँ पर जो है डिलीवरी वॉल्यूम रहा। अब यहाँ पर ज़रा देखें पंद्रह मिनट का चार्ट, कल के दिन आखिरी आधे घंटे में अच्छी खासी तेज़ी देखने को मिली थी इसके अंदर एक आ, और आज के दिन जो है वो तेज़ी को मतलब कि फॉलो नहीं कर पाया कहीं ना कहीं। अगर आज के दिन भी अगर दो तीन परसेंट चार परसेंट की तेज़ी आ जाती तो अच्छा रह सकता था, लेकिन यहाँ पर अगर आप देखेंगे तो कहीं ना कहीं इस लेवल के आसपास ये अटका है, पंद्रह सौ चालीस के आसपास नीचे आया, फिर ऊपर जाने की कोशिश की, लेकिन ज़्यादा तेज़ी नहीं आ पाई। अब यहाँ पर देखें वीकली चार्ट के ऊपर, तो इसके ऊपर भी हमने चर्चा की थी प्रीवियस हफ्ते भी अगर देखें, और यहाँ पर जैसे कि ये जो है एक हैंगिंग मैन जैसी कैंडल बनी थी, इस हफ्ते भी ये जो है एक डोजी मतलब ड्रैगन फ्लाई डोजी जैसी कैंडल बनी है, ऐसा लग रहा है। अब यहाँ पर जो है पिछले हफ्ते भी हमने बात की थी कि अगर यहाँ पर ये पंद्रह सौ अस्सी रुपये के आसपास का इसने हाई बनाया था, अगर इसको क्रॉस करता है तब जो है इसकी ऊपर जाने की संभावना रह सकती है, अदरवाइज इसके अंदर या तो कंसोलिडेशन या तो प्रॉफिट बुकिंग आ सकती है। और इस हफ्ते भी अगर आप देखेंगे तो अच्छा खासा लो बनाया था इसने, यहाँ पर देखें तो तेरह सौ पचासी के आसपास का लो बनाया, उसके बाद जो है इसके अंदर वापस से एक बाउंस बैक आया। अब यहाँ पर अगर इसके बोलिंजर बैंड को देखें तो यहाँ पर भी अगर देखेंगे तो इसका जो जो मिडल लाइन है वहाँ पर इसको सपोर्ट मिल सकता है अगर करेक्शन आता है तब की बात है। और साथ ही साथ ये इक्कीस दिन का जो मूविंग एवरेज है इसके ऊपर भी आप ध्यान रख सकते हैं, ये भी और ये जो है हर दिन चेंज होते रहते हैं, ये मूविंग एवरेज इक्कीस दिन का मूविंग एवरेज और ये बोलिंजर बैंड की सभी लाइनें, तीनों लाइन में अगर बात करें तो वो तो ये मिडल लाइन है, वहाँ पर इसको सपोर्ट मिल सकता है अगर करेक्शन आता है तब की बात है। और ये इक्कीस दिन का मूविंग एवरेज जब तक इसके ऊपर है तब तक स्ट्रेंथ बनी हुई है, ऐसा लग रहा है फिलहाल। एम ए सी डी की बात करें तो यहाँ पर जो है आज के दिन ज़रा जूम करके यहाँ पर देखते हैं, हालांकि हल्का सा यहाँ पर देखें तो एक बेरिश क्रॉसओवर हुआ है, कल की कल ही इसकी जो है संभावना दिख रही थी। यहाँ पर आप देख सकते हैं, ये बार भी आप देख सकते हैं कि हल्का सा रेड कलर का बाल यहाँ पर बना हुआ है। एक ज़्यादा मतलब कि बड़ा बेरिश क्रॉसओवर नहीं बना, लेकिन हल्का सा बेरिश क्रॉसओवर बना है, तो गिरावट की संभावना हो सकती है। अब यहाँ पर देखिए आगे आरएसआई की बात करें तो 68 के आसपास है, तो ये भी यहाँ पर देखें तो थोड़ी सी न्यूट्रल कंडीशन में दिख रहा है, ना ओवरबॉट ना ओवरसोल्ड। लेकिन अब अगर एमएसीडी के अंदर बेरिश क्रॉस ओवर हुआ है तो मतलब कि अभी ये फाइव और नाइन डेज के मूविंग एवरेज के जब तक ऊपर है तब तक मतलब कि अभी ऐसा लग रहा है कि स्ट्रेंथ बनी हुई है, लेकिन अगर इस दोनों ही मूविंग एवरेज के नीचे आता है तो जो है गिरावट की संभावना हो सकती है। तो सपोर्ट और रजिस्टेंस देख लेते हैं। एक से दो दिन की अगर बात करें 1533 का प्राइस है और इसके अंदर भी अगर देखेंगे कई लोग मतलब कि शॉर्ट टर्म ट्रेडर्स भी हो सकते हैं, लॉन्ग टर्म ट्रेडर्स भी हो सकते हैं, तो उन दोनों के लिए जो है यूजफुल रह सकता है सपोर्ट और रजिस्टेंस। हमने कई बार बात की है। 1533 का प्राइस है, पहला सपोर्ट जोन इसके अंदर अगर देखें आज का जो लो बनाया उससे थोड़ा सा नीचे, आज पंद्रह सौ रुपये के आसपास का लो बनाया था तो चौदह सौ अस्सी रुपये इसका पहला सपोर्ट एरिया यहाँ पर दिख रहा है। उसके नीचे देखें तो चौदह सौ बीस रुपये के आसपास का जोन और उसके नीचे देखें तो तेरह सौ पचास से लेकर तेरह सौ रुपये का जो जोन है ये एक इसका जो है आ, मतलब कि इंपॉर्टेंट एक सपोर्ट यहाँ पर बन सकता है। तो इन तीनों ही सपोर्ट जोन के आसपास मतलब कि इसके ऊपर नजर रख सकते हैं शॉर्ट टर्म की बात करें तो एक से दो दिन। अब अगर रजिस्टेंस की बात करें कि अगर बाउंस बैक आता है, तेज़ी बरकरार रहती है तो वो कहाँ तक जा सकता है, तो मुझे ऐसा लग रहा है कि पहला इसका जो रजिस्टेंस एरिया है डेफिनेटली पंद्रह सौ अस्सी रुपये का जोन है। अगर इसको पार करता है तब जो है ये सोलह सौ बीस रुपये, उसके बाद देखें तो सोलह सौ साठ और उसके बाद जो यहाँ पर इसने हाई बनाया था सत्रह सौ रुपये का जोन, यहाँ तक जाने की संभावना रह सकती है अगर तेज़ी आती है तब की बात है। लेकिन पहला इसका जो नज़दीकी रजिस्टेंस है ये अभी भी ये पंद्रह सौ अस्सी रुपये का लेवल यहाँ पर दिख रहा है और वहाँ पर अगर इसके ऊपर ये क्लोजिंग देता है पंद्रह सौ अस्सी के ऊपर तो अच्छा रह सकता है, ऐसा लग रहा है। तो आज के वीडियो में इतना ही। अगर अच्छा लगा तो लाइक करें, शेयर करें और सब्सक्राइब करें हमारे चैनल को। और कल का वीडियो वो ज़रूर देखिए, पूरे हफ्ते का पूरे वीक की जो है हम टेक्निकल चार्ट के ऊपर एनालिसिस करेंगे। और एक स्टैंडर्ड डिस्क्लेमर जो कि मैं हमेशा देता हूँ, कोई भी ट्रेड ले उससे पहले अपनी रिसर्च करें, अपने फाइनेंशियल एडवाइजर की सलाह ले, उसके बाद ही कोई डिसीजन ले, और डिसीजन ले तो उसकी जिम्मेदारी मेचोरिटी के साथ खुद ही ले। वीडियो मैंने एजुकेशन पर्पज के लिए बनाया, मेरी तरफ से कोई भी बाय या सेल की रिकमेंडेशन नहीं है। Thank you.